चलिए, फॉर्मूला क्या है? वो फॉर्मूला जिसके आधार पर सपा और बसपा मोदी को हराना चाहते हैं, वो फॉर्मूला हम आपको सिलसिलेवार तरीके से बताना चाह रहे हैं। जो अभी बात बन रही है कि जिन सीट्स पर 2014 में जो पार्टी नंबर दो पर रही उसे वो जो है मिल जाएगी सीट कॉन्टेस्ट करने के लिए। बसपा, जैसे कि आप जानते हैं, 80 में एक भी सीट नहीं जीती थी 2014 में और दूसरे स्थान पर 33 जगहों पर रही थी। तो हो सकता है ये 33 की 33 सीटें उससे मिले कॉन्टेस्ट करने के लिए। वोट प्रतिशत हम आपको बता रहे हैं, 2014 में 19.77 फीसदी, 2017 में बढ़कर यह बाईस दशमलव दो तीन फीसदी हो गया। हम फिर दोहरा दें, जिन जिन जगहों पर जो जो पार्टी दूसरे नंबर पर थी उसे वो सीट मिल सकती है कॉन्टेस्ट करने के लिए 2019 में। अब समाजवादी पार्टी पांच सीटें जीती थी और दूसरे स्थान पर 32 सीटें, यानी कि जहां जहां वो नंबर दो पर रही और जिन जिन सीटों पर वो जीती वो सीटें बसपा समाजवादी पार्टी कॉन्टेस्ट करेगी। और देखिए उसका वोट प्रतिशत गिरा है। अगर हम 2014 की तुलना करें 2017 से, 2017 में उसका वोट फीसदी इक्कीस दशमलव आठ दो। अब तीसरा पहलू है COngress. COngress दो सीटें जीती और दूसरे स्थान पर छह जगहों पर रही, यानी कि जिन जगहों पर आप जीते और जिन जगहों पर आप दूसरे स्थान पर रहे आपको वही सीटें मिलेंगी कॉन्टेस्ट करने के लिए। देखिए इसी फॉर्मूले पर बात हो रही है, इसी फॉर्मूले के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को घेरने की तैयारी, और जैसे कि Mayawati को अभी अभी आपने सुना, उन्होंने भी स्पष्ट किया। अब आरएलडी की अब बात करें, आरएलडी एक सीट पर दूसरे स्थान पर रही, वो एक भी सीट नहीं जीती थी। आम आदमी पार्टी जाहिर सी बात है इस गठबंधन में कोई स्थान नहीं पा सकती।
ये है ABP News आपको रखे आगे।